आज की जो वीडियो है ना, ये सबके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मतलब कि अगर आप रिलेशनशिप में हो तो भी आपके लिए ज़रूरी है ताकि आप अपने पार्टनर को पहचान सको कि वो मतलबी है या फिर नहीं। और अगर नहीं हो तो भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि आगे चल के आपका रिलेशन तो बनेगा किसी के साथ और तब आप ये पहचान पाओगे कि आपकी जो पार्टनर है वो मतलबी है या फिर अच्छा है, ठीक है। तो आज मैं मतलबी लोगों के कुछ खास पहचान बताऊंगी, यूनिक पहचान जो हर मतलबी लोगों में पाया जाता है। और अगर आपके पार्टनर मतलबी हो तो ये जो पांच पॉइंट मैं बताऊंगी ये उनके अंदर होगा ही होगा, और अगर होगा तो भैया सावधान हो जाना, ठीक है। ऐसे इंसान के साथ जितना रहोगे आपका ही नुकसान है। तो अगर ये पांचों के पांचों ही मिल जाता है आपके पार्टनर में तो उसको छोड़ देना ही बेहतर है। एक दो मिले तो अपने हिसाब से आप देख लेना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला जो पॉइंट है दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और वैसे सभी पॉइंट इंपॉर्टेंट है। तो पहला जो पॉइंट है ये है अच्छे टाइम योर। इसका मतलब आपको मैं समझा देती हूँ। मतलब कि जब आपका अच्छा टाइम रहेगा तब वो आपके साथ बहुत ही अच्छे से सलूक करेगा, बर्ताव करेगा। लेकिन जैसे आपका कुछ बुरा वक्त आएगा तो वो आपके साथ बुरा बर्ताव करेगा। और आप ऐसा सोच रहे हो कि ये बस ऐसे लोगों पे ही होता है, ये पार्टनर में नहीं होता है। नहीं, ये पार्टनर में भी होता है। अब पार्टनर में आप कैसे समझ सकते हो? अच्छा बर्ताव मतलब वो आपके साथ बहुत ही अच्छे से बर्ताव करेगा, वो आपकी बात मानेगा, ऐसे वो दिखाएगा कि वो आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, ठीक है। और अच्छे टाइम मतलब जब आपके पास ज़्यादा पैसा हो, आपका कुछ लॉटरी लगे हो या फिर आप बहुत ज़्यादा पैसा खर्च कर रहे हो उस पर, तो उस टाइम वो आपके साथ बहुत ही अच्छा बर्ताव करेगा। और जैसे मान लीजिए आपका पैसा ख़त्म हो गया है या फिर आपका पैसे के मामले में थोड़ा दिक्कत चल रहा है तो उस टाइम वो आपके साथ अच्छा बर्ताव नहीं करेगा। तो ऐसा जो पार्टनर है ना, तो वो बहुत मतलबी होते हैं। वो बस अच्छे टाइम में आपके साथ अच्छा बर्ताव करेगा और बुरे टाइम में वो हज़ारों नखरे दिखाएंगे और आपके साथ बुरा बर्ताव करेंगे। तो इसको थोड़ा चेक कर लेना कि आपके पार्टनर क्या हर टाइम ही आपके साथ अच्छा बर्ताव करते हैं या फिर उनका जो बर्ताव है वो गिरगिट की तरह चेंज होता रहता है। आपके अच्छे टाइम तो उसके अच्छे बर्ताव, आपका बुरा टाइम तो उसका बुरा बर्ताव। अगर ऐसे चेंजमेंट होता है उसके बर्ताव में तो आप सावधान रहना। दूसरे जो पॉइंट है उसमें चले आते हैं। दूसरे पॉइंट है दोस्तों ज़रूरत, और ज़रूरत ब्रैकेट में देखिए हिज हार, मतलब कि, और ये वीडियो लड़का लड़की दोनों के लिए समान उपयोगी है, इसलिए मैंने यहाँ हिज और हार लिखी हूँ। ज़रूरत उनकी, जब उनकी ज़रूरत होगी ना तभी वो अच्छे से बर्ताव करेंगे। अब ज़रूरत इसका मतलब ये नहीं कि बस उनको पैसे का ही ज़रूरत होगा तो ही वो अच्छा बर्ताव करेगा। ज़रूरत बहुत सी चीज़ों की हो सकती है, आपके साथ वक्त बिताने का ज़रूरत हो सकता है, वो कहीं जा रहे हैं तो आपको ज़रूरत हो सकता है कि आप उनके साथ जाओ, या फिर किसी भी तरह से उनका ज़रूरत अगर हो तो उसी टाइम अगर वो आपके साथ अच्छा बर्ताव करते हैं कि मैं तो तुम्हें कितना प्यार करता हूँ ये वो, और वो अपनी ज़रूरत की बात रखे, तो आपको वहाँ पे समझ जाना चाहिए कि ये बस अपने ज़रूरत को हासिल करने के लिए ही आपके साथ अच्छा बर्ताव कर रहा है। मतलब कि दूसरे टाइम आपको उतना भाव नहीं देगा, लेकिन जैसे अपना काम निकलवाना होगा तो बहुत ही प्यार से बात करेगा। तो ऐसे पार्टनर भी बहुत ज़्यादा मतलबी होते हैं और ऐसे पार्टनर से दूर रहना ही सही है। जो बस अपने ज़रूरत के टाइम आपको याद करते हैं, ऐसे पार्टनर रहने से भी आपको क्या फ़ायदा। तो चलते हैं दोस्तों तीन नंबर पॉइंट पे। तीन नंबर जो पॉइंट है दोस्तों ये है स्वार्थ, ये है हिज हार, मतलब कि उसकी स्वार्थ, जैसे उनकी कुछ ज़रूरत है, ठीक है, वैसे उनका कुछ स्वार्थ हो सकता है। अब ज़रूरत और स्वार्थ में फ़र्क क्या है इसको समझो। ज़रूरत मतलब तुरंत कोई ज़रूरत है, उनको कहीं जाना है या फिर कुछ आपसे मांग रहा है, ये सब उनका ज़रूरत है। स्वार्थ मतलब अंदर छुपी जो लालच है, मतलब वो कुछ बड़ा सोच के रखा है आपसे, कुछ स्वार्थ हासिल करना चाहता है और उसके लिए वो धीरे-धीरे आपके साथ प्यार का रिलेशन बना रहा है और रिलेशन अच्छा कर रहा है कि ताकि उसका कोई बड़ा स्वार्थ हासिल हो सके। अगर वो स्वार्थी हैं और अगर कुछ बड़ा सोच के वो आपके साथ ऐसे प्यार भरे बर्ताव कर रहा है तो ये भी मतलबी लोगों की बहुत बड़ी पहचान होती है। जैसे उसका वो स्वार्थ मिट जाएगा ना, अब स्वार्थ तो एक दिन में नहीं मिटता है, कुछ अगर बड़ा स्वार्थ हो, आपकी प्रॉपर्टी हो सकता है, ठीक है, आ, कुछ बड़ा कुछ, ठीक है, आप कुछ भी समझ लो, बड़ा अगर कुछ स्वार्थ उनके मन में चल रहा है तो जैसे वो स्वार्थ पूरा हो जाएगा ना, रद्दी के भाव नहीं पूछेगी, ठीक है।
वो आपको।
तो इसको ज़रा ध्यान में रखना कि उसकी जो प्यार है उसके पीछे कोई ऐसा बड़ा स्वार्थ तो नहीं है, इसको अच्छे से ऑब्जर्व करिए, ठीक है। तो तभी अपने प्यार का जो रिश्ता है उसको आगे बढ़ाइए। नेक्स्ट पॉइंट में आ जाता है, ये है दोस्तों फीलिंग योर, मतलब कि आपके फीलिंग्स की कोई भी कदर नहीं करती है, आपकी फीलिंग्स के साथ खेलते हैं। और ये सब कब करते हैं, जैसे मैंने फर्स्ट दो तीन पॉइंट में बताए, जब उनकी ज़रूरत होगा, जब उनके स्वार्थ होगा, तभी आपके साथ अच्छा बर्ताव करेगा। बाकी के टाइम आपके फीलिंग्स के साथ वो खेलेगा। मतलब आप अगर बोलोगे उससे कि मुझसे मिलने आ जाओ या फिर आप बात करना चाहोगे तो तब वो नखरा दिखाएगा, आपके साथ सही से बात नहीं करेगा, मतलब आपकी फीलिंग्स की कोई भी कदर नहीं करेगा, ठीक है। तो ऐसे इंसान होते हैं बहुत ज़्यादा मतलबी, जिसको आपकी फीलिंग्स की आपकी कोई भी कदर नहीं है, या तो आपके साथ कोई ज़रूरत से जुड़े हैं या फिर आपके साथ कोई स्वार्थ से जुड़े हैं। तो ऐसे पार्टनर को अपने लाइफ से अभी निकालो, ठीक है। नेक्स्ट जो पॉइंट आता है, लास्ट पॉइंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यह है दोस्तों बातें, हिज हर मूड। मतलब क्या, उनका जब मूड होगा वो तभी आपसे बात करेंगे। ये बहुत गहराई से डीपली आप नोटिस करना, जब आप बात करना चाहोगे, जैसे मैं पिछले पॉइंट में बताया फीलिंग्स के साथ खेलना, ये थोड़ा अलग है। मतलब कि आप जब बात करना चाहोगे उनसे तब वो कोई काम दिखा देगा, ठीक है, वो नखरा नहीं करेगा, फीलिंग्स के साथ खेलेगा नहीं, लेकिन उनका मूड नहीं है बात करने का तो वो बोलेगा नहीं मुझे ना काम है ये वाला वो वाला, तो मैं अ, अभी काम कर ली तो बाद में बात करता हूँ, ठीक है। और फिर जब वो कॉल करेंगे तब वो बहुत अच्छे से बात करेंगे, मतलब उनका ही जब कॉल आएगा तभी आप अच्छे से बात कर पाओगे, नहीं तो आप जब करोगे वो बहुत से बहाना दिखा देगा, काम का बहाना दिखा सकता है, कुछ भी बहाना दिखा सकता है। तो ये हो गया उनके मूड के हिसाब से बातें होना। तो अगर आपके रिलेशन में अगर एक दो बार हो रहा है तो ये ठीक है, काम तो हो भी सकता है ना, लेकिन अगर ऐसा ही होता है, ठीक है, जैसे जब से आपके रिलेशन जुड़ा है और आज तक बस ऐसा ही हो रहा है, जब उसका मूड होता है तभी बातें होते हैं, जब आपका मूड होता है वो कुछ काम दिखा देता है या फिर वो कुछ, कुछ भी वो बता के टाल देता है, ठीक है। तो इस टाइम याद रखना कि वो आपसे प्यार नहीं करते हैं, बस उनका जब टाइम, अ, निकालना होता है, वो उनका जब मूड होता है कि थोड़ा चलो बात कर लेते हैं, तो ये हो गया ना टाइम पास, तो वो आपके साथ टाइम पास कर रहा है। तो ये अगर पांचों पॉइंट मिल रहा है वो है बहुत ज़्यादा मतलबी पार्टनर, चाहे वो गर्ल्स हो या फिर बॉयज़ हो। ऐसे पार्टनर से जितना दूर रहो उतना अच्छा है। ऐसे पार्टनर को अपने ज़िंदगी में रख के आप अपने ही पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हो। तो ऐसे पार्टनर अगर आपके लाइफ में है तो उनसे बात कीजिए, उनको सुधारने की कोशिश कीजिए, नहीं हो रहा है और वो बहुत ज़्यादा मतलबी है तो उनके साथ आपका रहना सेफ नहीं है। और जो लास्ट में कहना चाहती हूँ, वीडियो को बहुत ज़्यादा शेयर कर दो ताकि अगर किसी के लाइफ में ऐसा मतलबी पार्टनर हो तो वो उनको पहचान सके और उस हिसाब से एक्ट कर सके, ताकि उनको धोखा ना मिले। और ऐसे वीडियोस रेगुलरली चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन दबा के ऑल ऑप्शन प्रेस कर लेना ताकि मेरी कोई भी वीडियो आप मिस ना करो। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।